इसी प्रकार से महाराज श्री के श्रीमुख से कथा प्रसंगों का निरंतर आनंद लेने के लिए पूज्य श्री के आधिकारिक YouTube channel को जरूर SUBSCRIBE करें और BELL ICON को दबा दें।
बारात लग्न मुहूर्त से पहले आ गई। प्रथम बारात लगनते आई। ऐसा नहीं कि प्रथम माने पहली बारात आई, लग्न से पहले बारात आ गई। लगन निश्चय भया ही नहीं, पत्रिका मिली बारात चल दी। क्यों? पत्रिका में लिखा था चक्रवर्ती महाराज अपने पूज्यपाद गुरुदेव भगवान की आज्ञा लेकर शीघ्रता से बारात सजाकर मिथिला पधारने की कृपा करें, जिससे आगे का मंगल महोत्सव संपन्न किया जा सके। क्या भाषा का निवेदन है हो, भाषा ही तो है साहब। भाषा चित्त की खेती है। क्या बोलना है, कितना बोलना है, कब बोलना है और क्या नहीं बोलना है। हम्म बारात का सुंदर स्वागत भया जनवासे में। विश्वामित्र महाराज आकर मिले गुरु वशिष्ठ भगवान से, प्रसन्नता व्यक्त भई। गुरु शरण में राम लक्ष्मण प्रभु ने वंदन किया। चक्रवर्ती जी महाराज को जैसे प्रभु प्रणाम करते हैं, मानो कुआं प्यासे से मिले बाबा, ऐसा लिखते हैं। हृदय से लगा लिए। जितने आए थे अवधवासी सबसे प्रभु यथा योग्य मिलते हैं। जनवासे में बारात का दिव्य स्वागत। नगर के स्त्री पुरुष सब भगवान ब्रह्मा से यही प्रार्थना करते हैं, पुरनारी सकल पसारी अंचल विधि बचन सुनावही। क्या ब्याहियहु चारी भाई एहपुर हम सुमंगल गावही। कहे ब्रह्मा जी, ऐसी प्रेरणा दीजिए। जनक राज महाराज और कुशध्वज जी की चार पुत्रियां हैं, महाराज के भी चार पुत्र हैं। इसी नगर में सबका उत्सव हो, हम लोग आनंद पूर्वक गीत गावें, मंगल गावें। है? प्रजा की प्रार्थना ही राजा का मंगल करती है।
प्रजा राजा के लिए जितनी मंगल प्रार्थना करती है उतना राजा का मंगल होता है। प्रजा मांग रही है भगवान ब्रह्मा से सुख। आपस में चर्चा करते हैं, दोनों लोग कितने पुण्यशाली हैं, कैसी पुत्रियां और ऐसे ही पुत्र। सुंदर विधान व्यवहार देखकर प्रशंसा करना चाहिए, परिवार देखकर प्रशंसा करना चाहिए, साज श्रृंगार देखकर प्रशंसा करना चाहिए, निंदा नहीं। विरोध, अवरोध, असंतोष तीनों निषेध है। प्रशंसा करो, प्रशंसा भी सबसे नहीं बनती। कई लोग जो स्वभाव से रुग्ण होते हैं तो प्रशंसा भी रो रो के करते हैं, सबसे प्रशंसा नहीं बनती। स्वागत, आगत, आनंद, रसभाव, ओ रिश्तों के माधुर्य में समय छोटा पड़ जाता है। रिश्तों में मधुरता हो तो समय का पता नहीं चलता। भगवान ब्रह्मा ज्योतिषी बनकर मुहूर्त निकाले। मासों में श्रेष्ठ मास अगहन, जिसको मार्ग शीर्ष भी कहते हैं। शुक्ल पक्ष, मंगलवार दिन, तिथि पंचमी, गोधूली बेला में बारात द्वार पूजा हेतु प्रस्थान करेगी। आइए चौपाइयों को गाते हैं और आप भी दोहराइए। मंगल मूल लगन दिन आवा, मंगल
मंगल मूल
सब गाइए।
लगन दिन आवा,
हिम ऋतु अगहन मासो सुहावा,
हिमरे तु अगहन मासु सुहावा,
ग्रह तिथि नखत जोग बर बारू, ग्रह
तिथि जोग बरबारो,
लगन सोधि विधि कीन्ह विचारू,
लगन सोधे विधि कीन विचारो,
पठये दीन्ह नारद सन सोई,
पठय नारद सन सोई,
गनी जनक के गन कन जोई। लगन पत्रिका मुहूर्त की।
गन कन जोई,
सुनी सकल लोगन यह बाता,
सुनी सकल लोगन यह बाता,
कहीं ज्योतिषी आही विधाता,
कहीं ज्योतिषी आही विधाता,
सब कहीं ज्योतिषी आही विधाता।
कहीं ज्योतिषी आही विधाता।
मार्गशीर्ष मास शुक्ल पक्ष पंचमी तिथि दिन मंगलवार, मंगल मूल लग्न दिन आवा।
कई लोग मार्गशीर्ष में विवाह का निषेध करते हैं। खाए सीता मैया को बड़ा दुख पहुंचा था, बड़ा कलेश पहुंचा था, अगहन में ब्याह नहीं करे। हमारा स्वभाव है कि हम बुरे समय का बहुत ज्यादा स्मरण करते हैं, अच्छे समय का स्मरण नहीं करते। बुरा समय भी आएगा, थोड़ा अच्छा बहुत है, बुरा थोड़ा है। रात बड़ी नहीं होती है। जैसे हमारे आप में से जो ग्यारह के बाद सोते होंगे, छह के बाद कोई सोता नहीं होगा, पाँच बजे लगभग सब जग जाते होंगे। माता लोग तो चार बजे ही जग जाती हैं। तो अब कोई आठ जगे तो मैं नाम क्यों लूं किसी का, लेकिन मैंने देखा है मेरे घर में चार साढ़े चार सब जग जाते हैं। कोई अस्वस्थ है वो भी जग जाता है, वो तो पहले ही जगा रहता है। परंतु ये बारह एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ घंटे रात्रि होती है। पांच बजे से खटर पटर शुरू होता है, जो सोता रहता है वो भी बेचारा जग जाता है। ग्यारह बारह के पहले माताएं सो पाती नहीं। रात्रि छोटी है, दिन बड़ा होता है। चौबीस घंटे में आठ निकाल दो आप तो तीन गुणक आठ तीन चौबीस, ये आठ निकला तो कितना बचा? सोलह घंटा दिन है। अब इसमें दुख भी आएगा, सुख भी आएगा। हम आप सात आठ घंटे शयन में जाते होंगे, लेकिन थोड़ा भी आ गया तो हमको लगता है दुख है पहाड़ हो गया है। दुख बहुत नहीं है। एक अवस्था के बाद व्याधि आए, वो भी अनिवार्य है। आखिर सब व्याधि एक ही आदमी को थोड़े होगी, सबको थोड़ा थोड़ा होगी तो बटेगा, थोड़ी थोड़ी व्याधि सबको है ना। एक अवस्था के बाद घुटने में तो कंधे में, कमर में, कान में, आंख में, कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ खटर पटर चलते ही रहता है। शरीरम व्याधि मंदिरम आयुर्वेद भी कहता है। सुख को हम कम मानते हैं, दुख को बड़ा मानते हैं। उल्टा है, सुख बड़ा होता है, दुख थोड़े समय का होता है। ऐसा कुछ नहीं है। मासों में श्रेष्ठ मास भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, मासा नाम मार्ग शीर्षोस्मि, मैं मासों में मार्ग शीर्ष हूं, श्रेष्ठतम हूं। और गोधूली वेला सांध्य मिलन की वेला।
सत्संग की बेला है, ईश्वर और जगदम्बा के मिलन की बेला है, भक्त भगवान के संवाद की बेला है। दोपहर न लगने वाले को भी भूख लग जाती है। दोपहर में लगती है ना, रात को नहीं लगती है, दोपहर में भूख अवश्य लगती है। प्रातः काल बैठिए, कुछ सत्संग हो, संध्या वंदन, भजन पूजन, वो, वो बेला ऐसा है, वहां मन ही वही करता है। इसलिए विद्यार्थी को प्रातः काल अध्ययन करना, साधक लोग प्रातः काल अपनी साधना में निमग्न हो जाते हैं, आनंद लेते हैं।
इसी तरह सुनते रहिए, चैनल को SUBSCRIBE करिए, BELL ICON को दबा दीजिए और पुण्य अर्जन के लिए अपनों में शेयर करिए।